सो गाइस ये Westward के फिफ्थ सीजन का सेकंड एपिसोड है, जिसके फर्स्ट एपिसोड को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, जो कि आपको चैनल पर मिल जाएगा। और सेकंड एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें एंशिएंट टाइम की एक स्टोरी बताई जाती है कि जब पूरी दुनिया के ऊपर अंधकार छाने लगा था तो अचानक से ही दुनिया में एक एक्सप्लोजन हुआ था, जिसने अर्थ और एवन के बीच की पहली आग को प्रज्वलित किया था, जिसको कहते हैं इटर्नल फ्लेम।
और
इटर्नल फ्लेम के साथ साथ तीन गॉड भी जन्म लिए थे, जिनमें से प्राइमोर्डियल एम्परर का काम था डिजायर और डिस्ट्रक्शन को करना, बॉलिंग मास्टर का काम होता है कंपेशन और लव को क्रिएट करना, वर्षों का काम होता है फेयरनेस और मॉडरेशन को फैलाना।
ना और
और इन्हीं तीनों ने मिलकर बनाया था Heaven को, जिससे कि पहली ग्रेट सेलेस्टियल फिस्ट का भी निर्माण हुआ। लेकिन जो यूजिन और बॉलिंग मास्टर सैनजुंग थी, वो दोनों ही अपने अपने अलग अलग आइडियाज को फॉलो करते थे, जिसकी वजह से उनके बीच में दरार आई और ये दरार एक युद्ध में बदल गई। यूजिन पूरी दुनिया में डिजायर और फ्रीडम को फैलाना चाहता था, लेकिन उसने तरीका अपनाया डार्क सोल्स का, जिससे कि उन दोनों ही गॉड्स के बीच में लड़ाई कम से कम सौ सालों तक चली, जिसकी वजह से Heaven भी पूरी तरीके से नष्ट हो चुका था।
ली
लेकिन फिर टाइजन ने वहां पर आकर उन तीनों को ही अलग अलग कॉफिन्स में बंद कर दिया और डिवाइन पावर को न्यू जनरेशन के गॉड्स को सौंप दिया। और ये वही गॉड्स थे जो कि हजारों सालों तक सोने की वजह से अब सेलेस्टियल गॉड बन चुके थे। और यूजन के जागने की वजह से अब बाउलिंग सैंगजुन भी जाग जाती हैं, क्योंकि वो भी ये जानती हैं कि अब ग्रेट वॉर शुरू हो चुका है। इसके बाद अब हम यूजन को देखते हैं जिसने मंकी किंग को पकड़कर एक पत्थर में बदल दिया था। वो कहता है कि तुम्हें खत्म करने का यही एक रास्ता था। तो जनरल पीशा कहने लगता है कि आपने तो उसको एक ही झटके में खत्म कर दिया। तो यूजन बताता है कि मेरे हाथ किसी भी चीज के एसेंस को बदल सकते हैं, क्योंकि यही तो मेरी असली ताकत है, किसी की भी जान ले लेना। तो पीसा उसके सामने सर झुकाता है, जिसके बाद फिर यहाँ पर बाकी के भी इविल जनरल्स आने लगे थे और वो यूजन को देखकर काफी ज्यादा खुश होते हैं कि हम लोग कब से अपने मालिक के आने का इंतजार कर रहे थे। लेकिन यूजन उन सभी के दिलों में झांक कर देखता है, जिससे कि उसको पता चलता है कि इन लोगों के मन में इविलनेस तो भर चुकी है, लेकिन ये उसकी रिस्पेक्ट करना भूल चुके हैं।
है।
तभी वहाँ पर सुजाकू आकर ये कहने लगती है कि मैं तो कब से आपके जागने का इंतजार कर रही हूँ, मैं काफी ज्यादा खुश हूँ कि अब हमारे एंसेस्टर वापस लौट कर आ चुके हैं, क्योंकि आपने हमें बनाया और हमने आपकी विरासत को बचाया, क्योंकि अब सारे के सारे डार्क सोल्स भी यहाँ पर आ चुकी होती हैं। और गॉड गुआटियन ये सब कुछ देखकर कहने लगते हैं कि यानी कि ये सब कुछ यूजुन का किया धरा है। तो गोनिन कहता है कि चलो उसको हेलो बोल के आते हैं, जिसके साथ साथ बाकी के लोग भी चले जाते हैं। दूसरी तरफ यूजुन सभी के सभी डार्क सोल्स को ये बता रहा था कि तुम लोग वो परेशान आत्माएं हो जिनको इस दुनिया ने धुतकारा है, तुम्हें कभी भी नहीं अपनाया, लेकिन अब तुम लोग आजाद हो चुके हो, क्योंकि अब हम इस Heaven के सभी कायदे कानून मिटा देंगे, जिसके बाद फिर हम जो चाहेंगे वो हासिल कर सकेंगे, हम जो चाहेंगे वो कर सकेंगे। जिससे कि फिर ये सभी के सभी इविल सोल्स उसको चीयर करने लगते हैं। उन्हें लगता था कि यूजन तो एकदम सही कह रहा है और ये सब कुछ दूर खड़ा हुआ डी शीटियन भी देख रहा था। और फिर वो उन सभी के बीच में से आकर यूजन से कहने लगता है कि क्या अब हम लोग यहाँ पर एक वॉर को शुरू करने वाले हैं। तो यूजन उससे कहता है कि तुम हमेशा ही मेरी बातों को कहने से पहले समझ जाते हो, इसलिए अब से तुम मेरे शैडो आर्मी के कमांड संभालोगे। तो डिशिटियन अपनी सेना को बताने लगता है कि ड्रैगन, यक्ष और असुर और बाकी की इस दुनिया में रहने वाली जितनी भी रेसेस हैं वो सभी के सभी आज हमारे कदमों में झुकनी चाहिए।
तो है।
लेकिन तभी डिशिटियन के ऊपर एक गोल्डन एरो से अटैक किया जाता है, जो कि असल में किया होता है जनरल यान ने।
और
जनरल यान और उसकी आर्मी को यहाँ पर आता हुआ देखकर पूरी शैडो आर्मी भी डरने लगी थी। तभी यहाँ पर गुआनिन भी आ जाता है, जिसके साथ साथ जनरल फैंग आते हुए कहता है कि लड़ाई तो अब शुरू होगी। गोटियन अपनी फायर से कुछ शैडो आर्मी को भी जलाकर राख कर देता है। इसके बाद फिर धीरे धीरे करके यहाँ पर हेवन की सेना बढ़ने लगी थी। गुआनिन कहने लगता है कि अब हम उसके साथ में लड़ने वाले हैं जिसने खुद ही इस हेवन को बनाया था। तो गोटियन कहते हैं कि हाँ, वैसे उसी ने डार्क सोल को भी जन्म दिया था।
था।
जनरल फैंग कहते हैं कि अब हमें हेवन को बचाने के लिए इस दरिंदे को खत्म करना ही पड़ेगा, क्योंकि इसकी डार्क सोल से इतनी केपेबल नहीं है कि वो हमारी सेना का सामना कर सके। और thunder god king Kong water god से कहता है क्या सच में अब हम अपने ही क्रिएटर के साथ में लड़ेंगे?
है।
तभी यूजुन हेवन की सेना से कहता है कि अब मैं यहाँ का राजा हूँ और मैं पूरी सेना को कमांड देता हूँ कि हेवन को छोड़कर चले जाओ।
गे। तो जाओ।
गुआनिन कहता है कि तुम बेशक हेवन के एंसेस्टर हो, लेकिन एंसेस्टर लीडर के जैसे ऑर्डर नहीं दे सकता। मुझे अच्छे तरीके से पता है कि तुम वही गॉड हो जिसको तीन गॉड्स ने निकाल दिया था।
और
अगर ऐसा नहीं है तो वो तुम्हारे साथ में क्यों नहीं है?
तो है।
यूजन कहता है कि तुम्हारी औकात नहीं है वो मुझसे पूछने की, लेकिन अब जब क्योंकि तुम मेरा ऑर्डर नहीं मान रहे हो तो अब तुम्हें मेरा कहर भी सहना होगा। बाकी के दो गॉड्स के जैसी दयालुता मेरे अंदर नहीं है, क्योंकि वो सारी की सारी बेतुकी बातें होती हैं जिनको मैं फॉलो नहीं करना चाहता, और अब मैं दोबारा से तुम सभी पर राज करने वाला हूँ।
है।
और वो जैसे ही अटैक करने का ऑर्डर देता है, उसके हाथ में अचानक से ही एक बनाना आ जाता है, क्योंकि वापस आ जाता है मंकी किंग और वो छोटा होकर उसी के कंधे पर बैठा हुआ था।
और है। है।
और वो यूजन से कहता है कि मुझे जहाँ कहीं पर भी गड़बड़ दिखती है मैं वहाँ पर जाकर उसको पूरी तरीके से ठीक करने की कोशिश करता हूँ, और तुम आकर कैसे गॉड हो जो कि मुझे अभी तक नहीं हरा पाए।
और
और ऐसा देखकर यहाँ के ईविल बंदे तो काफी ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं। मंकी किंग उससे कहता है कि तुम्हें क्या लगा था मुझे हराना इतना ज्यादा आसान होगा, अब जरा मेरे असली रूप को देख लो, क्योंकि तुम इससे बहुत ही बुरी मार खाने वाले हो।
का।
क्योंकि अब वो यहाँ पर अपने असली मंकी अवतार में आ जाता है, जिसके बाद फिर वो बहुत ही स्पीड के साथ में यूजन पर अटैक करने लगा था। यूजन उससे कहता है कि तुम्हारे अंदर तो काफी ज्यादा काबिलियत है। मंकी किंग तभी यूजन को उठाकर फेंक देता है और उसके ऊपर मुक्कों की बरसात कर देता है और एक ऐसा पंच हिट करता है जो कि किसी को भी मौत देने के लिए काफी था, जिससे कि यूजन थोड़ा सा इंजर्ड हो जाता है और वो काफी सारी चीजों को फोड़ते हुए नीचे गिर रहा था।
है। है।
और फिर वो कहने लगता है कि इस मॉर्टल मॉन्स्टर ने मेरा खून निकाल दिया है, यानी कि मंकी किंग अब तुम अपनी मौत को बुलावा दे चुके हो, क्योंकि मेरी ये बॉडी अब तुम्हें कभी भी माफ नहीं करेगी।
या
और वो यहाँ पर अपने इविल ऑरा को समन करने लगता है, जिसको देखकर मंकी किंग कहता है कि मुझे पता था कि ये एंशिएंट गॉड हजारों सालों से सोने की वजह से पावरफुल तो हो जाएगा, लेकिन खुद को इस एनवायरनमेंट में ढाल नहीं पाएगा।
है।
इसीलिए वो सेना से कहता है कि डरो मत और इन सभी डीमंस के साथ में फाइट करो। साथ ही यूजन भी अपनी शैडो आर्मी को ये ऑर्डर देता है कि जाकर इन सभी के सभी गॉड्स को खत्म कर दो। गुआनिन कहते हैं कि अब लड़ाई शुरू हो चुकी है, हमें भी इसमें कूद जाना चाहिए। तो फिर यान के साथ उसकी पूरी की पूरी सेना शैडो आर्मी के साथ में फाइट करने के लिए चली जाती है। इसके बाद फिर ये सभी के सभी गॉड्स और किंग कॉन्ग गॉड्स भी फाइट करने लगे थे। गोटियन अपनी स्किल्स और फायर की मदद से काफी सारे डार्क सोल्स को एक ही बार में मार गिराते हैं। साथ ही साथ गुआनिन भी ऐसा ही कुछ जलवा बिखेर रहा था। और जनरल फैंग यहाँ पर यूज करते हैं अपनी थंडर को, जिसको देखकर।
जिसको
कर यूजुन को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि मुझे तुम्हें खत्म करना होगा, जिसे वो एक ही बार में खत्म कर भी देता है।
और
फिर वो बैटल फील्ड में जाकर देवताओं की सेना की स्पिरिचुअल एनर्जी को सोखने लगता है उन्हें मार मार कर। तभी हम यान को देखते हैं जो कि एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल इविल वॉरियर के साथ में लड़ रहा था। तो फिर अब उससे फाइट करने के लिए वहाँ पर यूजुन भी पहुंच जाता है। वो अपने इविल ऑरा की मदद से यान के ऊपर अटैक करके उसको फाइटिंग करने से ही नॉकआउट कर देता है। जिसके बाद फिर वो सीधा बढ़ने लगता है गुआनिन से लड़ने के लिए और उसको खत्म करने के लिए। तो उसको रोकने के लिए गुआनिन यूज करता है अपनी चेन्स फायर को, जो कि बड़ी ही मुश्किल के साथ में फाइनली यूजन को पकड़ ही लेती है। गुआनिन को लगता है कि शायद अब वो इसको मार देगा। तो यूजन कहता है कि सच में तुम थोड़े से पावरफुल तो हो गए हो। फिर वो एक ही झटके में उसकी चेन फायर को भी खत्म कर देता है। लेकिन तभी अब उससे दोबारा से फाइट करने के लिए आ जाता है जनरल यान, जिसको हराना अभी इतना भी ज्यादा आसान नहीं था। वो अपनी फुल पावर के साथ में लड़ने लगता है यूजुन से, यहाँ तक कि वो अपनी सुपर पावरफुल स्पीयर टेक्निक को भी यूज करता है उसको फंसाने के लिए, जिसके अंदर यूजुन थोड़ी देर के लिए तो फंसता है, लेकिन फिर वो यान के ऊपर एक बहुत ही पावरफुल अटैक करके उसको दूर भी फेंक दिया था। जिसके बाद फिर वो उससे दोबारा से लड़ने के लिए यहाँ पर आ जाता है गुआनिन और इस बार वो अपनी हेवनली फ्लावर टेक्निक को यूज करने लगा था, लेकिन उसके सारे के सारे अटैक से यूजन बहुत ही आसानी के साथ में बच जाता है और वो अपने इविल ऑरा का यूज करने लगा था गुआनिन को रोकने के लिए। और वाकई में कुछ होता भी ऐसा ही है। और तभी यूजन से फाइट करने के लिए वहाँ पर आ जाता है मंकी किंग, जो कि मौका पाकर उस पर काफी पावरफुल अटैक तो करता है, लेकिन इस बार यूजन हार नहीं मानने वाला था और वो उसके ऊपर हिट करते हुए कहता है कि मैं तो भूल ही चुका था कि यहाँ पर एक बदसूरत सा मंकी भी है। तो मंकी किंग कहता है कि मैं इसीलिए तो तुम्हें याद दिलाने के लिए आ गया कि अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने तुम्हें हराया था। और फिर वो अपनी ओवरलोडिंग पावर को यूज करते हुए गुआनिन से फाइट करने के लिए जाने लगता है, जो कि यहाँ पर मंकी किंग के लिए बहुत ही ज्यादा पावरफुल अटैक्स को समन कर रहा था। तो उनको भी रोकने के लिए मंकी किंग यहाँ पर दोबारा से लेकर आ जाता है अपने स्टिक को, जिसका साइज अब बहुत ही ज्यादा बड़ा था और वो यूजुन के सारे के सारे अटैक्स को डॉज करते हुए उसकी तरफ बढ़ता है। लेकिन इस बार यूजुन एक खतरनाक अटैक की मदद से मंकी किंग को धोबी पछाड़ लगा देता है, जिससे कि मंकी किंग भी थोड़ा सा कमजोर पड़ चुका था। और तभी यूजुन अपनी पावर्स की मदद से अपनी शैडो आर्मी के गुस्से को जगा देता है, जिससे कि उनके अंदर और भी ज्यादा इविलनेस भर जाती है। लेकिन मंकी किंग हार मानने वालों में से नहीं है और वो दोबारा से मैदान में आ चुका था। तभी हम देखते हैं कि काफी सारे शैडो आर्मी के बंदे मंकी किंग पर अटैक करने के लिए आ रहे थे, लेकिन तभी यहाँ पर एंट्री होती है बाओलिन सैंगजुन की, जिनको देखकर गुआनिन कहता है कि ये तो डिवाइन पावर वाली गॉड है। और सैंगजुन ये कहने लगती है, यूजुन तुमने दोबारा से युद्ध को शुरू करके सही नहीं किया, इसीलिए युवान यूजुन को रोकने के लिए आना पड़ा है बाओलिन सैंगजिन को, और इस बार मैं यूजुन को खत्म करके सब कुछ सही भी कर दूंगी। और इसी के साथ में ये एपिसोड भी यहीं पर खत्म हो जाता है। इसके नेक्स्ट एपिसोड में हमें सैंगजुन और यूजुन के बीच में एक बहुत ही गजब की फाइट देखने को मिलेगी, जिसको देखना चाहते हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो।